Hello guys, welcome back to another video. I hope आप सभी अच्छे होंगे और आपकी प्रिपरेशन कंटिन्यू अच्छी चल रही होगी। जैसे कि आपको पता है, SSC CGL 2022 का FINAL RESULT आउट हो गया है, जिसमें छत्तीस हज़ार स्टूडेंट का सिलेक्शन हुआ है। सबसे ज़्यादा जो वैकेंसी थी पीए और एसए में थी, साढ़े उन्नीस हज़ार से भी ज़्यादा इसमें रिजल्ट आया है। लेकिन आपको पता है जो इसमें पहले भी जिसका सिलेक्शन हो गया है, जैसे 2021, 20, 19, उन्होंने भी एग्ज़ाम दिया है। और इस तरह जो पीए और एसए की वैकेंसी है वो इस बार बहुत ही ज़्यादा वैकेंट होने वाली है और 2023 में ये ऐड होने वाली है, क्योंकि इन्होंने इस रिजल्ट में वेटिंग लिस्ट दिया ही नहीं है। यानी कि छत्तीस हज़ार एक वैकेंसी है, आपको पता है जो फाइनल वैकेंसी आउट हुई है, ये इतनी फुलफिल नहीं होगी, ज़्यादा से ज़्यादा ये लगभग अट्ठाईस हज़ार के आसपास फुलफिल होगी, क्योंकि सबसे ज़्यादा वैकेंसी पीएसए की थी और जो पहले से जॉब कर रहा है पीएसए में वो दोबारा क्यों उसे ज्वाइन करेगा, तो ये वैकेंसी वैकेंट हो जाएगी और इससे क्या होगा, स्टूडेंट का ही लॉस होगा। अगर वेटिंग लिस्ट देते तो जो कट ऑफ थी वो इससे बहुत ही कम जाती, बीस से तीस नंबर आपको कम देखने को मिलती। तो ये भी बहुत बड़ा रीज़न है और ये बहुत ही ज़्यादा एसएससी गलत कर रही है वेटिंग लिस्ट ना देके। और आप ज़रूर बताना आप क्या सोचते हो, वेटिंग लिस्ट देना चाहिए या नहीं। और इसमें फ़ायदा तो होगा जो SSC CGL 2023 में जिसका एग्ज़ाम है, जिसने फॉर्म फिलअप किया है, उसे इसमें फ़ायदा होगा, क्योंकि जो वैकेंसी वैकेंट रह जाएगी वो 2023 में ऐड हो जाएगी। तो अभी आपको पता है सात हज़ार छः सौ वैकेंसी है SSC CGL 2023 में, और ये वैकेंसी इंक्रीज़ होकर लगभग पंद्रह हज़ार के आसपास जाएगी, इससे ज़्यादा भी जा सकती है। और इससे बेनिफिट होगा 2023 का, लेकिन इनका भी बाद में लॉस ही होगा जब FINAL RESULT आ जाएगा, क्योंकि उसमें भी वेटिंग लिस्ट नहीं होगा। तो इस पर कुछ ना कुछ प्रोटेस्ट करके हमें इन चीज़ों को बदलना चाहिए। और प्रोटेस्ट भी होता है, लेकिन गवर्नमेंट और एसएससी वाले सुनते ही नहीं हैं, और सभी को इकट्ठा ही होना पड़ेगा, जितने टीचर वगैरह हैं सबको। और आपको पता है एसएससी सीएचएसएल का भी रिजल्ट आया है tier 1 का, और उसकी कट ऑफ बहुत ही ज़्यादा गई है, लगभग 156 के आसपास जनरल की कट ऑफ है, जो कि बहुत ही ज़्यादा कट ऑफ है। और आपको पता है जो वैकेंसी है सीएचएसएल में लगभग सीजीएल 2023 के इक्वल थी, ठीक है। तो इसकी भी कट ऑफ बहुत ही ज़्यादा जाने वाली है। रीज़न ये है क्योंकि मेंस जो इस बार हुआ है उसमें तीन लाख साठ हज़ार स्टूडेंट ने एग्ज़ाम दिया था, ठीक है। लेकिन इसमें सिलेक्शन किसका हुआ, छत्तीस हज़ार का ही हुआ। तो अब वो और मेहनत करेंगे और कट ऑफ क्या होगी, और हाई जाएगी अगर ऐसा ही पेपर आया, क्वेश्चन ऐसा ही आए। और इस बार जो अब कट ऑफ जाएगी अगर ऐसा पेपर आया फिर तो ये सोच के चलो 160 ही लाने पड़ेंगे, तभी हो सकता है कुछ, वो भी कोई गारंटी नहीं होगी। इतना कंपटीशन ज़्यादा हो गया है कि आप जितनी भी पढ़ाई कर लो, जितना भी नंबर लाओ, फिर भी श्योरिटी नहीं रहती है जब तक आपका रिजल्ट नहीं आता है, ठीक है। तो आपको अब बहुत ही ज़्यादा एफर्ट करने पड़ेंगे अगर सिलेक्शन लेना है। और इस बार सीएचएसएल में मात्र सोलह सौ ही वैकेंसी है, तो इसकी कट ऑफ आप सोच सकते हो कितनी जाएगी, सारे रिकॉर्ड टूट जाएंगे।
अगले पिछले सारे। तो अब SSC CGL 2022 का जो FINAL RESULT आया उसका SCORE CARD आने वाला भी है और SSC CHSL tier 1 का भी SCORE CARD आने वाला है। इस हफ्ते में आपको पता है आज 21 है, 21 मई है और कल से मंडे हो जाएगा, तो मंडे से सैटरडे के बीच में आपको CGL 2022 का मेंस का SCORE CARD देखने को मिल जाएगा। बाकी कोई भी अपडेट होगा तो मैं आपको वीडियो के थ्रू बता दूंगा। सो आज की इस वीडियो में इतना ही। Thank you guys.